कोरोना महामारी के चलते चंडीगढ़ प्रशासन द्वारा लिए गए फैसलों को पूर्व केंद्रीय मंत्री पवन कुमार बंसल कैसे देखते हैं, इस समय मेरे साथ हैं पवन कुमार बंसल, इनसे जानते हैं। जी बंसल।
देखिए, कई फैसले हुए हैं पिछले दिनों के, हर एक फैसले को अलग-अलग देखना होगा। उदाहरण के तौर पे मैं समझता था और उन्होंने किया कि अब इस बात की ज़रूरत थी कि जो आपने पाबंदियां लगा रखी हैं उनको हटा दीजिए। उसके लिए क्योंकि हमारी अर्थव्यवस्था बिल्कुल ठप हो चुकी है, इकोनॉमी यहाँ की बिल्कुल गिर चुकी है और जगह की तरह भी, तो उसको फिर उठाने के लिए, उसको जीवित करने के लिए दुकानों का खोलना, कारखानों का खोलना, दफ्तरों वगैरह का खोलना, जो और कंपनीज़ हैं उनके ऑफिसेज़ का खोलना सबका आवश्यक था। वो उन्होंने किया तो अच्छी बात की है। उनको साथ साथ में ये मालूम नहीं उन्होंने कारें को कारों को खोल दिया, इजाज़त दे दी, स्कूटर्स को दे दिया। जिस आदमी के पास अपना कोई निजी वाहन ना हो वो क्या करे? उसके लिए क्या स्कूटर, जब पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है, क्या स्कूटर रिक्शा या ऑटो रिक्शा नहीं खोल देना चाहिए था? उनमें आप अंतर रखते, सभी का फासला रख के बात करते कि इतने दूर रहेंगे, एक आदमी चलेगा, स्कूटर रिक्शा में भी एक चलेगा, रिक्शा में भी एक चलेगा, ना सात आदमी, ऐसा करते उनको भी कुछ रोज़गार मिलता और लोगों को भी सहूलत होती। वो इन्होंने नहीं किया, गलत किया। सबसे बड़ा जो काम मेरे हिसाब से इन्होंने सही नहीं किया, जो इनको एक महीना पहले कर लेना चाहिए था, अपनी पीठ तो सब थप थपा रहे हैं कि हमने लोगों के लिए बहुत कुछ किया है, लेकिन जो गरीब से गरीब लोग हैं जिनके पास राशन कार्ड किसी भी वजह से नहीं है, किसने नहीं दिया? प्रशासन ने नहीं दिया। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में तो सभी आने बनते थे। जो गरीब लोग जिनके पास राशन कार्ड नहीं, आपके नियमों के हिस कारण, अब नियम क्या है उनकी वो, वो लंबा हो जाएगा, उनके पास राशन कार्ड नहीं, उनको ज़रूरत थी। अब तो वो काम ओवर हो गया, आप लोगों को बाहर जा सकते हैं, अपने अपने घरों में लोग पहुंच जाएंगे, कैसे भी रहेंगे, कैसे भी है गुजारा करेंगे। आप तो आपकी सहायता की कम ज़रूरत होगी, इसीलिए तो खोलने की ज़रूरत थी। वो गलत है। अब सबसे बड़ा गलत क्या कर दिया, वो मुझे हैरानी है वो बात क्यों कर दी। जब इन्होंने मार्केट्स खोलनी, मेरे हिसाब से मध्य मार्ग भी खोल देना चाहिए था। वो तो बड़ी दुकानें हैं, हट हट के हैं, एक खोलते साथ वाली बंद रहती, अगली खोल जाती, ऑल्टरनेट रोटेशन में खोलते। सेक्टर 17 को खोलते, दक्षिण मार्ग को खोलते, वो बंद रखी, सेक्टर 17 बंद रखा जो सबसे सुंदर मार्केट हमारी बड़ी है। और क्या कल फैसला कर लिया कि 26 सेक्टर की जो ग्रेन मार्केट है, वेजिटेबल मार्केट है, फ्रूट मार्केट है, क्योंकि बापू धाम के साथ लगते हैं, बापू धाम हॉटस्पॉट है, कंटेनमेंट जोन है, इनको वहाँ ले जाओ।
क्या अजीब बात लगती है कि नहीं लगती कि जो वहाँ की स्वैंकी शॉप्स हैं, बड़ी बड़ी दुकानें हैं, उनसे तो कोरोना वायरस का खतरा है, अगर वो खुले रहेंगी तो खतरा होगा। इनका वहाँ चले जाना सत्रह सेक्टर में पहली बार इतनी बड़ी खुली जगह जो हमारा बस स्टैंड है उसमें जाके इनको बिठा देना, ये मुझे मेरी तो बिल्कुल समझ से बाहर है। कोई समझदार लोग हैं वहाँ जिन्होंने कुछ सोच समझ के ही किया होगा, लेकिन क्योंकि किसी बात को किसी को कॉन्फिडेंस लेने की तो बात ही नहीं, फैसला ही आता है ऊपर से, ये फैसला ही सुना है हम लोगों ने। तो मेरे हिसाब से ये फैसला गलत है, ये फैसला नहीं लेना चाहिए था। आपको अपनी मैनेजमेंट दिखानी चाहिए, यहाँ यहाँ ध्यान नहीं दे रहे, कूड़े के ढेर के ढेर लगे हुए हैं। स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत कहते थक गए, एडवर्टाइजमेंट्स पे पैसा हिंदुस्तान का कितना लग गया, क्या हालत है वहाँ। पिछले समय भी ध्यान नहीं दिया और आप भी ध्यान नहीं दे रहे। जहाँ वो गरीब लोग मजदूर हैं, छब्बीस सेक्टर में ग्रेन मार्केट वाले शेड्स में रहते हैं, अपना खाना भी पकाते हैं। अभी जाइए आप यहाँ से तुरंत उनके पास जाइए, जाके देखिए वहाँ कूड़े के ढेर कितने लगे हैं, सारे वहाँ का कूड़ा इकट्ठा वहाँ कर देते हैं, ये कौन उठाएगा? आप अपनी जिम्मेदारी निभाइए, ये कहिए कि इनको उठा के वहाँ ले जाएंगे, यहाँ के लोग वहाँ जाया करेंगे सेवनटीन में, तो खतरा बढ़ जाएगा कि कम होगा? कोई बापू धाम के नज़दीक वाला हो, कोई और हो, कोई बाई चांस उधर से आता हो किसी ढंग से, वहाँ काम कर रहा हो, जो इधर काम कर रहा है वहाँ पहुँच जाए, क्या होगा? इस बात का ध्यान नहीं दिया। इस कारण मुझे पता नहीं फैसले कैसे लेते हैं। ज़रूर पूछा था हम लोगों से, ये जो इन्होंने बंदिशें उठाई थी उसके लिए फाइनेंस सेक्रेटरी का फ़ोन मुझे आया था। मैंने अपनी राय कई कई बिंदुओं पे दी थी और मुझे संतोष है कि उसमें काफ़ी माने गए।
बंसल साहब, जिस तरह अभी आपने कहा है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है और प्रशासन को है ऑटो रिक्शा या टैक्सी की जो है अनुमति दे देनी चाहिए थी ताकि लोग अपने जहां जाना चाहते हैं वहां पहुंच सके, तो ये भी हो सकता है कि पुलिस फोर्स की कमी हो, सोशल डिस्टेंस बनाना मुश्किल हो जाए प्रशासन के लिए।
मैं ये पहले ये ज़रूर मुझे कहना चाहिए कि पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया है पिछले दिनों में। जो लोगों की एक इनके प्रति कल्पना रहती है पुलिस के प्रति हमेशा, और वो काफ़ी हद तक सच होती है कि लोगों को उनसे आराम नहीं मिलेगा, कोई उनसे सहायता नहीं मिलेगी, उनसे तकलीफ़ मिलेगी, ये काफ़ी हद तक रहती है। लेकिन उन्होंने अब अपनी छवि बिल्कुल बदल दी। इन दिनों में किस मेहनत के साथ उन्होंने काम किया, लोगों की सेवा की सही मायने में, जी जान पे वो खेल रहे हैं, वो भी जैसे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं और पैरामेडिक्स हैं, सफाई कर्मचारी हैं, ये भी एक हमारे कोरोना वॉरियर्स हैं सही मायने में। हम लोग कोई नहीं है, अफसर ये वो हम कोई नहीं, अपने अपने रोल पे ऊपर होते हैं, ये हैं सही मायने में। उन्होंने बहुत काम किया है। अब वो अंडर प्रेशर ज़रूर होते हैं सब जगह। आप एक एक जगह पे you can't inch police every inch of the territory, सब जगह पे एक एक इंच पे आप पुलिस का आदमी तो खड़ा नहीं कर सकते। तो उसकी कल भी देख ली, जब शराब के ठेके खोले वहाँ क्या बुरा हाल हो गया, कल को सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियाँ उड़ गई। तो ये तो उनके लिए दिक्कतें हैं, लेकिन इस जब ये ज़रूरी है कि हम लोग जो लोग हैं उनको खुद, जो हम पहले कहते थे ना, स्लोगन आता जा रहा था, घर रहिए स्वस्थ रहिए, आज के दिन बल्कि ज़्यादा ज़रूरत है। पहले तो रहना पड़ रहा था, आप बाहर निकल ही नहीं सकते थे, उल्लंघना होती उस कर्फ्यू की। अब जब आप निकल सकते हो, अब उसकी ज़रूरत है ज़्यादा, हम लोगों पे खुद जिम्मेदारी ज़्यादा है। लेकिन ये कहना, ये सोचना भी कि पुलिस से कंट्रोल नहीं यहाँ हो पा रहा होगा, इस कारण वहाँ भेजा, ये कोई इस बात का कोई किसी हिसाब का तुक सा नहीं बनता कि इस कारण वो कहें कि इस कारण हम चंडीगढ़ की जो ग्रीन यहाँ से वेजिटेबल फ्रूट मार्केट वगैरह को वहाँ ले जाएंगे, उसको भी आप ऐसी हालात कर देंगे जैसी यहाँ हुई हुई है, इसको तो सुधार लीजिए।
बंसल साहब, केंद्र की मोदी सरकार ने जो कोरोना महामारी के चलते फैसले लिए हैं, जो आप उसको कितने नंबर देते हैं जो इस समय फैसले लिए जा रहे हैं?
नंबर देने का तो काम मैं कभी आज तक नहीं करता किसी और दूसरे को, टिप्पणी हर एक चीज़ पे कर देता हूँ जहाँ मैं समझता हूँ हमारी टिप्पणी करने की ज़रूरत है। सबसे पहले जिस वक्त ये लॉकडाउन लगा देना चाहिए था, नहीं लगाया। हफ्ता जानबूझ के देरी की, विलंब किया, क्योंकि मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार को गिराने पे लगे हुए थे। अगर लॉकडाउन हो जाता वो काम वहीं रुक जाता, उसके बाद पता नहीं तस्वीर कैसे बदल जाती। कुछ एमएलएज को पकड़ के ले जाके बेंगलोर लेके गए हुए थे, उनको वापस ला के एकदम हाउस टेस्ट करवाना था, उनको प्रलोभन दिए हुए थे कि हम आपको ये बना देंगे वो कर देंगे। सरासर जो हॉर्स ट्रेडिंग होती है घटिया दर्जे की, वो करके उस उन्होंने वो सरकार गिराई और अपनी सरकार बनाई। इस कारण पूरे हिंदुस्तान में एक हफ्ता कम से कम लॉकडाउन लेट कर दिया। बाद में लॉकडाउन के बाद तो उनका कोई फैसला ही नहीं। जो उन्होंने एक लाख छिहत्तर हज़ार का कोई पैकेज बताया है, आप उसको विस्तार पूर्वक देखिए क्या है। जो पुरानी उनकी अपनी लाइबिलिटीज़ हैं, अपनी कमिटमेंट्स हैं, उनका जिक्र किया है। दो साल के आगे के पैसे का जिक्र किया है। एमपी लैड्स लोगों से दो साल के लिए रोक लिया। और क्या अजीब फैसला, अभी पिछले हफ्ते पता लगा फिर कि जो बीस हज़ार करोड़ रुपया नए दफ्तर बनाने में दिल्ली में, पार्लियामेंट हाउस नया बनाने में, जैसे ये पार्लियामेंट हाउस ख़त्म हो चलिया, इसको खत, इसकी जगह और नया पार्लियामेंट हाउस बनाने के लिए एक बहुत आलीशान प्रधानमंत्री का दफ्तर और ऑफिस, वो रेजिडेंस बनाने के लिए सात रेस कोर्स वाली पूरी रेस कोर्स, इसका सात नंबर तो कहा जाता है, वहाँ छः सात बड़े बड़े सब रोके हुए हैं इस काम के लिए। पूरे की पूरी रेस कोर्स रोड प्रधानमंत्री का निवास है, जो दफ्तर है या निवास है, उस सबको छोड़ के इस पे तो बीस हज़ार करोड़ रुपया खर्च करने लगे हैं।
एमएसएमईज को के लिए क्या पैसा देना चाहिए और हमारी अर्थव्यवस्था को कैसे उठाना चाहिए, उसके लिए तो कोई कदम ही नहीं उठाया हुआ। किस कदम का जिक्र करेंगे? ये है कि कुछ कदम ना उठाना भी कदम उठाना है। ये सर ऐसी बात है कि कुछ ना करना भी करना ही है, अगर ये मान लें तो ये हुआ है इस वक्त तो।
बंसल साहब, आपके पास तो वित्त विभाग रहा है, इस समय केंद्र की मोदी सरकार को क्या ऐसे स्टेप उठाने चाहिए जिससे एक बारी फिर उद्योग का चक्का दोबारा से चल सके और साथ में लोगों को रिलीफ मिल सके?
देखिए, पहले तो एक ये था, उसकी हम मांग करते रहे, अब आगे को तो शायद वो भी नहीं रह गया। एक वो है कि जितने हमारे हिंदुस्तान के 26 करोड़ परिवार हैं, उनमें से जो नीचे दर्जे के गरीब सोशो इकोनॉमिक जिनकी हालत कमज़ोर है, वो 13 करोड़ परिवारों को अगर पाँच पाँच हज़ार रुपया एक बार सीधा दे दिया होता तो वो पैंसठ हज़ार करोड़ रुपया बनता, कोई ज़्यादा पैसा नहीं था। आपको क्या करना चाहिए, जितने 3 महीने या इससे ज़्यादा के लिए जितने एम एस एम ईज़ हैं, एम एस एम ईज़ जो हमारे छोटे-छोटे लघु हैं, लघु का ये उद्योग हैं, ये सभी 50% तक हमारे जीडीपी का हिस्सा बन जाते हैं। चालीस तो है ही, हमारी 50% इसकी एक्सपोर्ट जो हमारी हो जाती है इनके ज़रिए होती है। इतना बड़ा इनका रोल हमारे वहाँ है, इनके लिए कुछ नहीं हुआ। इनको सभी के लिए ये कह देना कि 3 महीने आप अपना इंटरेस्ट नहीं दोगे बैंकों को, अरे तीन वो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लग जाएगा 3 महीने के बाद। आप ये कहिए कि 3 महीने के लिए इनका इंटरेस्ट मुआफ, उसको सरकार अपनी तरफ से उस सबवेंशन की तौर पे समझ के उसको, उसको सरकार बैंकों को देती, क्योंकि बैंकों का भी हालत ख़राब नहीं कर सकते, लेकिन सरकार के ज़िम्मे है। ऐसी महामारी जब आई है, जब ऐसा हालात हुआ है, जैसे कि 29-30 में जिसको ग्रेट डिप्रेशन कहते थे, अब विशेषज्ञ इसको ग्रेट लॉकडाउन बोल रहे हैं, जब उसके बाद पहला इतना बड़ा काम हुआ है जैसे सब, सब कुछ ठप हो गया है, बंद हो गया, उस वक्त तो आपको बड़े कदम उठाने चाहिए। एक अगर आपकी हालत ख़राब हो तो बोल्ड कदम लेने चाहिए, वो नहीं लिए गए किसी ढंग से। उसमें क्या हो सकता है, वैसे नॉर्मल नहीं कि फिजिकल डेफिसिट जो हमारा fiscal responsibility and budget management bill है उसके तहत 3% से ऊपर नहीं जाना चाहिए। जो गया हुआ है पहले थोड़ा थोड़ा कम किया है, फिर बढ़ा है, कम हुआ है, वो बेशक और बढ़ जाए। आपको रिजर्व बैंक से पैसा लेके यानी कि नए नोट छाप के बेशक आज के दिन लाना पड़े, उससे थोड़ी महंगाई बढ़ती है, लेकिन अभी तो महंगाई बढ़ने की कोई शंका नहीं, डर नहीं है, शंका और डर दोनों, क्योंकि इस वक्त तो डिमांड ही नहीं है, सप्लाई भी नहीं है, कुछ है ही नहीं। तो इस कारण अगर महंगाई थोड़ी सी हो जाएगी, लेकिन लोगों के हाथ में पैसा खर्चने का आएगा, डिमांड उठेगी, सप्लाई उठेगी, उससे इकोनॉमी उठेगी। वो इनको करना चाहिए था, इन्होंने नहीं किया।
ये थे मेरे साथ पूर्व केंद्रीय मंत्री पवन कुमार बंसल। इन्होंने कहा है कि केंद्र की मोदी सरकार को लॉकडाउन शुरू से ही कर देना चाहिए था जब कोरोना महामारी का पता चला था। वहीं इन्होंने केंद्र की मोदी सरकार को सुझाव भी दिए हैं। अनिल कुमार, total news, Chandigarh.